एलो दोस्तो वेलकम बेक तुड़े गुर्दाती चेस जोन धर्मिंद मोजित्रा आप सभी का स्वागत करता हूं दोस्तो बहुत सारी ओपनिंग हम लोगों ने सिख ली है बहुत सारी ओपनिंग मैंने आप खुद बताई है जैसे की स्कांडिनेन डिफेंस है स्टॉनवर्ड डच है कोले सिस्टम सिसिलियन क्या रोकान फ्रेंच कुछ नया सिखने को मन करता होगा आप सबको इसलिए मैं एक नई ओपनिंग आपके लिए बेस करता हूं आज कोलोराडव गैंबिट यह खेली जाती है ब्लैक से कोलोराडव गैंबिट दोस्तों जब भी आप कोई हायर रेटेर प्लेयर से खेल रहे हो तो आपको ध्यांग क्या रखना है कि हायरेटेर प्लेयर के सामने नौर्मल ओपनिंग कभी भी नहीं चलती है क्योंकि हायरेटेर का जो प्रिप्रेशन होता है बहुत ही स्ट्रॉंगली होता है आप कहीं भी जैसे कि आप 15-16 मों में कहीं भी मिस्टेक करते हो मुव अर्डर भी चेंज हो जाता है तो वो लोग पकड लेते हैं और उसी के उपर से वो लोग गेम निकाल लेते हैं और हमारी विक्नेश उपनिंग का बहुत ही इम्पोर्टन हे एक एक पॉइंट कब कौन सा मुव करना चाहिए बहुत ही जरू है दोस्तोश्तो नहीं नहीं ओपनिंग शिटके हम लोग बहुत सारी गेम्स जीद सकते हैं जैसे कि हमारे पास बहुत सारी ओपनिंग जब वह आपको पहचानता है तो आप अपनी अलग कोई दूसरे स्टाइल की ओपनिंग चेंज करके उसके सामने उसे सर्प्राइज करके गेम जीच सकते हो तो यहां पर हम देखेंगे आज कॉलोराडव गेंबिट वह एफोर अगेंस खिला जाता है जैसे कि एफोर तो फर्स्ट म नाइट अफ्री करता है यह बल्ड फेमुस मूँव है एफोर देन अन अफ्री नाइट इस बैटर बिफोर बिशब तो यह ट्रीक जो है यहां पर आपको खिलना है एक फाइव यह सर्प्राइज मूव है सामने वाला आपकी ट्रैक में आएगा ही आएगा खास घ्यान रख यहां पर आपको खिलना है डीशिक्स यह आपके मूव हो गए तीन मूव कंप्लेटेड बहुत लंबी ओपनिंग है द्यान से देखिए पुरा विडियो एंड तक देखिए डीशिक्स के बाद यहां बिशब बीफाइव जब आप डीशिक्स करते हो तो बीवीफाइव क्य रहती है क्योंके आपका डियवल्पमेंट्स होता है तो नाइड को पेली कि यहां पे आपको खिलना है पॉन्स इस पंब कि नाइड च्सक्रीफ ass अब यह तो सेच्राइड है और यहां ऊसरुप्राइज क्या है वेलनेज सीफाइब आप क्या प्युवींडिफाइव के बा देगा कि यह तो थोड़ा रिस्की है क्योंकि क्वीन एच फाइल चैक आता है जी सिक्स पॉसिबल नहीं है लेकिन यह पूरी ट्रैप बनी हुई ध्यान से रिखी यहां पर आफ्टर क्वीन एच फाइल अगर दोस्तों इसी मुव में वाइट चैक नहीं देता है तो नाइट पर प्रेशर भी है नाइट रितरन करना होगा या तो फिल डीपोर करना होगा नेक्स मुव में आप नाइट एप सिक्स करते हैं बिलकूल सेफली गेम खेल सकते हो तो यहां पर वाइट को चैक देना जरूरी है तो क्यों फोर्स मुव है यह खास ज्यान रखिए जी सिक्स नाइट टेक्स जी सिक्स और यहां काउंटर एटेक करना है नाइट एप सिक्स अब क्वीन को इसी लाइन में रखना पड़ेगा वरना पॉंड टेक्स नाइट थ्रेट है तो यहां क्वीन एच्पोर यह फोर्स मुव है क्योंकि क्वीन एच्ट्री ज्यादा बेटर नहीं क्योंकि नेक्स्ट मुव में डिस्कवर्ड अटेक करता है तो कुई एस पोल इसे गोड यहां पर आपको खेलना है कुई टेक्स जी तू अब दोस्तों देखिए सामने वाले की जो रुप पे ट्रेट है और हम उसके रुप पे काउंटर अटेक करता है नाइट टेक्स अब किंग इटू अनली मूव है और उसके बाद एक बेस्ट ऑप्शन है एक्पोर जो आपका लाइट स्वेर भी सब है तुरंट एक्शन में आता है एक्पोर के बाद वाइट खेलेगा नाइट सी थी क्योंकि क्वीन सीवन की भी थ्रेट है पहले हम क्वीन सीवन नहीं कर अब कि क्योंकि हमें मेट की त्रेट डिक रही है यहां पर तो नाइट सी-3 को और यहाँ पर आएगा चैक विश्वींप जीपूर और अब किंग के पास ओनली ओप्शन है किंग डी-3 ॅर यहां पर एक्वीन एक्व ON चैक अब उसके पास अनली मूव है किंग डी-4 dönыч और यहां पर डिस्कावर्ड चैट वाई इफाई कुछी मूह में गेम खतम हो जाएगी यहां पर क्योंकि आपके जो रूख नाइट विशप और त्विन और यह भी विशप सारे पीसिस फुल एक्टिव है फुल्ली अक्टिव और ऐसी गेम अगर आप लॉस होके आते हो तो वह आपकी गलती है फिर से देख लेते ही यह बहुत ही आसान है याद रहे जाएगे आपको इफोर नाइट से शिक्स नाइट एफ्ट्री देने फफाई शेकंड वेफाई अब अगर इफाई एडवांस वे है हम चैक को क्योंकि हम भी सामने काउंटर में त्रेट दे रहे दोस्तों जी तूप अब आप्टर विशब टेक्स शीच्छ विशब टेक्स नाइट और क्विटेक्स विशब तो यह भी फोर्स मूव है मेरे इसाब से और यहाँ पर पॉन्टेक्स सिंपल सारे मूज मूव मूव आपको मिलते रहेंगे कि सैक्रिफाइस नाइट एफ सिक्स क्विन एज फोर दैन क्विन जीटू त्यान रखिए क्विन जीटू कब करना है नाइट एफ सिस कब करना है उसके बाद देखो सारे फोर्स मूव है यहाँ पर चैक और फिर खतम कितनी आसान ओपनिंग है दोस्तों यह आपको खेलने में बहुत मजाएगा दूसरा वेरियेशन भी दिखाता हूँ आपको आपको अब यहाँ पे एक और वेरियेशन है नाइट सित्रे बाद बाद को सपोर्ट करता है आपको यह पॉन ले लेना है f cross e4 Knight c3 के बज़ाए और भी variation है दोस्तो ये भी बताता हूँ b sub c4 ये ये white चाहता है attacking option कि Knight g5 की threat है तो ये भी हम देख लेते हैं पहले हम देखेंगे Knight c3 Knight c3 में आपको क्या करना है pawn text pawn capture कर लेना है Knight e4 अब pawn आपने लिया है तो सामने वाला लेगा ही यहाँ पर d5 सिधा attack Knight पर Knight g3 ये possible move है और उसके बाद e5 अब ये position आपकी favor में है दोस्तो completely आपकी favor में center पूरा आपके control में है next move में Knight f6 और पूरा development हो जाता है और आप game बहुत black से बढ़िया तरिके से खेल सकते हो ये opening मेरे इसाब से बहुत ही बढ़िया है दूसरा variation देखते है bishop c4 like Knight c3 के बजाए bishop c4 bishop c4 में आपको reply देना है font text phone Knight g5 में simple d5 और ये दोनों को support अब कोई problem नहीं दोस्तो queen h4 में g6 करके और ये बहुत ही जबजस्ट position black के लिए तो bc4 मेरे इसाब से अच्छा नहीं है तो कोई करेगा नहीं white f5 के बाद एक दूसरा भी variation बताता हूँ fourth move में जैसे कि e5 advanced variation देखते है advanced में बहुत सारे मूँ से है तो ये फाइब आप जब d6 करते हो तो यहाँ पे bishop b5 जैसे हमने पहले देखा कि bishop b5 इसके बदले और क्या खिल सकता है bishop b5 के बदले जैसे कि मानों कि पॉन टेक्स पॉन कर लिया d6 यहाँ पे आपको मानना है c cross d6 center में सारे पॉन हो जाएंगे बहुत ही मज़ाएगा खिलने में ध्यान से देखिए और यह ट्राइ किती है bishop b2 और यहाँ पे e5 अब देखिए आप देख सकते हो black का center कितना जबर्जस्ट है e5 के बाद white करेगा short castle knight f6 black के सारे pieces जबर्जस्ट एटेक में develop में d3 dash square भी सब को open करना जरूरी है तो d3 के बाद d5 अब देखिए f4 g4 e4 d4 c4 यह सारे तो pawn से control में ही है और b5 b4 भी knight और bishop से control में कितने squash black के control में यह ध्यान रखिए d5 के बाद यह position से black अर्षानी से game अच्छी तरह से खेल सकता है जीद भी सकता है bishop e2 के बदले थोड़ा सा move हम change करते हैं यहाँ पे bishop e2 के changing उसके option क्या है अगर knight c3 करता है तब आपको game क्या करता है यहाँ भी आप e5 करोगे उसके बाद bishop c4 फिर से वही वाली threat knight d5 की तो यहाँ पे simple e4 अब यह भी position totally black के control में है आप nc3 में जैसे nc3 में e5 किया bishop c4 के option में white क्या खिल सकता है इस position में तो bishop c4 के option में d4 भी खिल सकते हैं तो d4 में आपको कोई problem नहीं है knight f6 develop करना है d5 d5 q अब आप सोचोगे कि pond text phone लेकिन pond text phone में कोई problem नहीं है black को उपर से queen action होने के बाद भी black का center strong रहेगा तो यहाँ पे mostly knight f6 के reply में white d5 करेगा और यहाँ पे आपको move करना है knight b4 अब यह phone पे दो threat है दो support है bishop b5 अगर आपको check देता है तो यहाँ पे bishop d7 simplify करना है bishop takes d7 और queen takes d7 उसके बाद a3 और knight a6 उसके बाद short castle यहाँ पे bishop e7 simple develop knight g4 यह square उसके लिए है इसलिए knight g4 थोड़ा सा दिक्कत वाला मुह है लिकिन यहाँ भी आपको knight c7 करके उसे stop कर देना उसके बाद आप अच्छी से यह game खेल सकते हो अब दूसरा variation देखते है Colorado game bit खेलने में बहुत मजाएगा आपको e4, nc6, nf3, f5, ef5 अब नया variation है आप सोचोगे कि de5 ही क्यों करेगा कोई pawn text pawn भी कर सकता है न यहाँ पर जो pawn text pawn का भी reply है हमारे पास यहाँ d5 और direct discovered attack on f5 तो उसका reply white को देना पड़ेगा बिशब d3 only option है यह pawn को save करने के लिए तो बिशब d3 में एक और भी मैं बताता हूं नाइट एस पोर से भी बचा सकते हैं तो दोनों variation देख लेंगे ध्यान से देखें पूरा में आज आपको पोलोराडो गेंबिक तैयार करवा दोंगा बहुत सारे trap 6 ने किये दोस्तों वीडियो का बहुत कम पड़ेंगे चैस के पूरा समंदर है तो यहाँ पे EF5, D5 उसके बाद Bishop D3 जो हमने पहले देखा तो Bishop D3 में सिंपल आपको आटेक बढ़ाना है Knight H6 Knight H6 से आप पूर्ण को आटेक बढ़ाओगे G4 पॉसिबल नहीं है और इससे सपोर्ट करने के लिए Knight H4 ओनली मूव है यहाँ पे Discover Attack E5 अब Queen से Knight पे Threat है Queen H5 चैक अब आपको लगेगा कि यह दिस्की लाइन क्यूं है अब यहाँ पे सभी मूज में आपको जबज़स्ट बताऊंगा Knight F7 इंटरपोस करना है Knight C3 Developing के मूँ है Simple यहाँ पे G6 यह तो ऐसा हुआ कि आप Bell मुझे मर लेकिन ऐसा कुछ नहीं है बहुत मज़ाएगा देखिए G6 के reply क्या है H X G6 H X G6 Discover Attack on Queen and Knight अब देखिए Queen takes G6 में Rook takes H4 और आप minor piece प्लस हो जाएगे तो यहाँ पे Simple Queen G4 पॉसिबल नहीं है Queen G5 पॉसिबल नहीं है तो इस पोजिशन में White को completely piece देना पूने है F G6 के बदले Queen G4 अगर खेलता है White तो यहाँ पे एक बढ़िया मूह है G5 है ले सब कुछ surprise है सब कुछ One by one सारे मूह पॉसिश है Knight F3 और उसके बाद E4 Bishop takes E4 अब यहाँ पे कोई जल्दी नहीं करने की जरूद Context Bishop की यहाँ आपको पहले H5 करना है Queen G3 only option है क्योंकि H3 में फिर G4 आता है और इसके बाद Bishop D6 Queen H3 force move है और यहाँ पे D takes E4 उसके बाद आपके कंट्रोल में है इस गेम Knight takes E4 में आप G4 करके गेम आसानी से जीत सकते हैं बहुत की आसानी से तो दोस्तों यह थी Colorado Gambit और भी Colorado की Trap में आपको नेक्स वीडियो में बताऊंगा तो वीडियो को चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखे बेल आइकोन प्रेस करके रखे आपको हर एक वीडियो की notification आएगी हर दो दिन में मेरा एक वीडियो upload होता है और ऐसे बहुत सारे जबजस्ट ओपनिंग नई नई ओपनिंग जो आपने नाम भी नहीं सुने होंगे ऐसी ओपनिंग में आपके सामने रेडि करके लाता हूं जल ही मिलेंगे जय है जय गुटा